इकबालपुर में डकैती की कोशिश नाकाम, जान पर खेलकर खुद ही बदमाश को पकड़ा बिल्किस रहमान और उनके घर वालों ने। महानगर के इकबालपुर थाना क्षेत्र में बढ़ते अपराध पर काबू पाने में पुलिस की नाकामी का पता तब चला जब बदमाशों के एक समूह ने तड़के एक रिहायशी मकान में तोड़फोड़ कर भागने की कोशिश की। हालाँकि परिजनों ने अपनी जान को जोखिम में डालकर एक बदमाश को पकड़कर पुलिस को सौंप दिया। हैरान करने वाली बात यह रही कि जब पुलिस पीड़िता के घर जाँच के लिए पहुँची तो पूछा कि लाखों रुपए नकद और लैपटॉप कहाँ से आया। पीड़ित परिवार का यह भी आरोप है कि उन्हें एफआईआर की कॉपी देने के लिए बार बार थाने आना पड़ता था। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार इकबालपुर थाने के अंतर्गत एट एच मोमिनपुर रोड स्थित एक बिल्डिंग के फ्लैट नंबर टू सी में रहने वाली बिल्किस रहमान शुक्रवार की सुबह अपने पूरे परिवार के साथ घर में सो रही थी। तभी हथियारबंद बदमाशों की टोली घर में घुस आई और अलमारी को तोड़कर सोने के जेवरात लेकर भागने का प्रयास किया। वहीं घर वालों ने जान जोखिम में डालकर एक बदमाश को पकड़ लिया और उन्होंने घटना की सूचना इकबालपुर थाने को दी, जिसके बाद पुलिस पहुँची और प्रारंभिक जाँच के बाद बदमाश को अपने साथ ले गए। बिल्किस बेगम ने कहा कि अगर परिवार के सदस्य सही समय पर नहीं होते तो बदमाश पूरे घर को लूटकर फरार हो जाते। पुलिस ने बिल्किस रहमान की लिखित शिकायत पर कार्रवाई करते हुए अज्ञात बदमाशों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। इस खबर को लेकर deputy commissioner port division Zafar Ajmal Kidwai ने कहा कि गिरफ़्तार आरोपी की पहचान समीर हुसैन उर्फ़ आकाश, उम्र 20 वर्ष के रूप में हुई है। वो 18 डी मोमिनपुर का रहने वाला है। उन्होंने बताया कि उक्त फ्लैट का दरवाज़ा खुला हुआ था, जिसका फ़ायदा उठाकर तीन चार बदमाश घर में घुसे और नकदी समेत कीमती सामान लेकर भागने का प्रयास कर रहे थे। श्री कदवाई ने बताया कि आरोपी के पास से उक्त सामान बरामद कर लिया है। बिल्किस के बेटे ने कहा कि पुलिस घर पहुँची और चोर के बारे में पूछने के बजाय परिवार वालों से पूछने लगी कि पैसा और लैपटॉप कहाँ से आया। उन्होंने आगे कहा कि पुलिस का पूछताछ का तरीका बिल्कुल ऐसा था कि जैसे अपराध हमने ही किए हों। इकबालपुर में डकैती की कोशिश नाकाम, जान पर खेलकर खुद ही बदमाश को पकड़ा बिल्किस रहमान और उनके घर वालों ने। महानगर के इकबालपुर थाना क्षेत्र में बढ़ते अपराध पर काबू पाने में पुलिस की नाकामी का पता तब चला जब बदमाशों के एक समूह ने तड़के एक रिहायशी मकान में तोड़फोड़ कर भागने की कोशिश की। हालाँकि परिजनों ने अपनी जान को जोखिम में डालकर एक बदमाश को पकड़कर पुलिस को सौंप दिया। हैरान करने वाली बात यह रही कि जब पुलिस पीड़िता के घर जाँच के लिए पहुँची तो पूछा कि लाखों रुपए नकद और लैपटॉप कहाँ से आया। पीड़ित परिवार का यह भी आरोप है कि उन्हें एफआईआर की कॉपी देने के लिए बार बार थाने आना पड़ता था। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार इकबालपुर थाने के अंतर्गत एट एच मोमिनपुर रोड स्थित एक बिल्डिंग के फ्लैट नंबर टू सी में रहने वाली बिल्किस रहमान शुक्रवार की सुबह अपने पूरे परिवार के साथ घर में सो रही थी। तभी हथियारबंद बदमाशों की टोली घर में घुस आई और अलमारी को तोड़कर सोने के जेवरात लेकर भागने का प्रयास किया। वहीं घर वालों ने जान जोखिम में डालकर एक बदमाश को पकड़ लिया और उन्होंने घटना की सूचना इकबालपुर थाने को दी, जिसके बाद पुलिस पहुँची और प्रारंभिक जाँच के बाद बदमाश को अपने साथ ले गए।
बिल्किस बेगम ने कहा कि अगर परिवार के सदस्य सही समय पर नहीं होते तो बदमाश पूरे घर को लूटकर फरार हो जाते। पुलिस ने बिल्किस रहमान की लिखित शिकायत पर कार्रवाई करते हुए अज्ञात बदमाशों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। इस खबर को लेकर deputy commissioner port division Zafar Ajmal Kidwai ने कहा कि गिरफ्तार आरोपी की पहचान समीर हुसैन उर्फ आकाश, उम्र 20 वर्ष के रूप में हुई है। वो 18 डी मोमिनपुर का रहने वाला है। उन्होंने बताया कि उक्त फ्लैट का दरवाजा खुला हुआ था, जिसका फायदा उठाकर तीन चार बदमाश घर में घुसे और नकदी समेत कीमती सामान लेकर भागने का प्रयास कर रहे थे। श्री कदवाई ने बताया कि आरोपी के पास से उक्त सामान बरामद कर लिया है। बिल्किस के बेटे ने कहा कि पुलिस घर पहुंची और चोर के बारे में पूछने के बजाय परिवार वालों से पूछने लगी कि पैसा और लैपटॉप कहां से आया। उन्होंने आगे कहा कि पुलिस का पूछताछ का तरीका बिल्कुल ऐसा था कि जैसे अपराध हमने ही किए हों।